Hello friends, education effect channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की खास अपडेट को लेकर। तो आज जो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो है आपका joait 817, जिसका कि काफ़ी समय से ही बहुत से अभ्यर्थी जो हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं फाइनल रिजल्ट का, लेकिन रिजल्ट नहीं निकल रहा है। जितने भी कैंडिडेट्स हैं डेली जो है Hpssc की साइट चेक कर रहे हैं, देख रहे हैं कि कब जो है 817 का रिजल्ट निकलेगा, तो वो निकल तो नहीं रहा है। काफ़ी समय से वेट किया जा रहा है सभी अभ्यर्थियों द्वारा। और कुछ एक अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो हमीरपुर पे जो अपना तंबू गाड़े बैठे हैं कई दिनों से, 26 तारीख से लेके कंटिन्यू वहाँ पे बैठे हैं, लेकिन फिर भी Hpssc द्वारा कोई जो रिज़ल्ट है वो नहीं निकाला जा रहा है, कोई दबाव उन पर नहीं बन पा रहा है। दबाव ना बनने की वजह उनके अकॉर्डिंग ये है कि वहाँ पे जो संख्या है अभ्यर्थियों की वो काफ़ी कम है। 25-30 अभ्यर्थी हैं जो वहाँ पे जा रहा है और जो धरने पे बैठ रहा है, लेकिन उससे जो है प्रेशर क्रिएट नहीं हो पा रहा है, ना ही गवर्नमेंट पे ना ही Hpssc पे। कहीं ना कहीं थोड़ा सा तो प्रभाव देखने को ज़रूर मिल रहा है, लेकिन उतना फास्ट जो वर्किंग नहीं हो पा रही है जो कि एक दो दिन में रिजल्ट निकले। तो अब इन्होंने ये डिसीज़न लिया है, जो भी अभ्यर्थी वहाँ पे हैं इस टाइम वो ये कह रहे हैं यहाँ पे कि जो अब ये रैली निकालने वाले हैं और एक बड़ी रैली जो कि 1 अक्टूबर 2022 को हमीरपुर चयन आयोग 9:30 बजे ये होगी और joait 817 अंतिम लड़ाई है ये, और ये 1 अक्टूबर को एक बार फिर से वहाँ पे जो है जनसंख्या को बहुत ज़्यादा जो इतने एस्पिरेंट्स हैं वो वहाँ पे इकट्ठे हों, ये उनकी डिमांड है। अभी इन्होंने क्या कुछ कहा है इसको हम पूरा पढ़ेंगे, काफ़ी कुछ कहा है इन्होंने, तो इसमें देखते हैं। अभी नहीं तो कभी नहीं, अपने हक की लड़ाई में सभी अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें, सभी को आगे आना पड़ेगा। 25-30 लोग भी लोग भी कब तक धरना में बैठे रहेंगे। 1400 कैंडिडेट्स की जॉब लगनी है। अगर सरकार तक अपनी बात पहुंचानी है तो 1 अक्टूबर को सभी को घरों से बाहर निकलकर कर्मचारी चयन आयोग पहुंचना पड़ेगा, तब जाकर हमारी बात सरकार तक पहुंच सकती है। यदि 1 अक्टूबर को भी कर्मचारी चयन आयोग के बाहर रैली में कोई नहीं आता है तो यह भर्ती आचार संहिता में फंस जाएगी। इसलिए यह ही सही समय है, सभी अपने हक के लिए घरों से बाहर निकलकर 1 अक्टूबर की रैली में भाग लें। आगे इन्होंने कहा है कि ये ही सही मौका है, जो लोग सोच रहे हैं मेरिट ज़्यादा जाएगी, मेरिट में हमारा नंबर तो आना नहीं है, ये गलत सोचना है। इस मेरिट, इस भर्ती में मेरिट कोई भी सही प्रेडिक्ट नहीं कर रहा है। इस भर्ती का रिटर्न एग्ज़ाम होकर एक साल से ज़्यादा समय हो चुका है। इसी बीच कुछ कैंडिडेट जो है कहीं और जॉब पे लग चुके हैं और हिमाचल के इतिहास में इतनी ज़्यादा पोस्ट पर आज तक कोई भी भर्ती नहीं हुई है। एमआरसी का असली पता भी इसी भर्ती में लगेगा, इसलिए मेरिट के बारे में ज़्यादा ना सोचें। अगर रिजल्ट आता है तो मेरिट का पता भी चल ही जाएगा, जिसका एग्ज़ाम क्वालिफाई होगा वो जॉब करेगा, जिसका नहीं होगा वो मूव ऑन करेगा और अच्छे से नेक्स्ट एग्ज़ाम की तैयारी करेगा। कम से कम रोज़ रोज़ की टेंशन तो ख़त्म होगी। तो ये तो काफ़ी अच्छी बात कही है इन्होंने वैसे, क्योंकि जिनका एग्ज़ाम निकला है, जिनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गई है, उन सभी को उम्मीद है कि कहीं ना कहीं हो सकता है हमारा जो है 817 में भी हो जाए। इस वजह से जो, जो, जो उनके नेक्स्ट एग्ज़ाम है वो भी उनकी तैयारी नहीं कर पा रहे हैं अच्छे से, ये भी काफ़ी उन पर असर पड़ रहा है। आगे इन्होंने कहा है कि जो सोच रहे हैं कि रिज़ल्ट तो आ ही जाएगा, हम क्यों जाएँ, या सोच रहे हैं कि हम तो प्राइवेट कंपनी में लगे हैं या आउटसोर्स पर लगे हैं, हम क्यों अपनी छुट्टी वेस्ट करें, जब रिज़ल्ट आना होगा तो आ जाएगा। उनका ऐसा सोचना गलत है। अगर ये रिज़ल्ट आचार संहिता में फंस गया तो नेक्स्ट गवर्नमेंट आएगी, फिर कुछ भी हो सकता है, रिज़ल्ट लटक जाएगा, ज्वाइनिंग डेट होगी, ज्वाइनिंग लेट होगी। खुद ही सोचो क्या ये नुकसान 20-25 लोगों को ही होगा जो कमीशन के बाहर 26 तारीख से बैठे हैं। प्राइवेट जॉब उनमें से भी कर रहे हैं, पर उनमें अपने हक की लड़ाई लड़ने का दम है, दूसरों के भरोसे नहीं है। फिर लोग ये नुकसान सभी 1400 कैंडिडेट्स को होगा, इसलिए सभी अपने हक के लिए 1 अक्टूबर की रैली में भागीदारी सुनिश्चित करें। एक दिन की बात है, जो प्राइवेट या आउटसोर्स पर लगे हैं अपने लिए ले लो एक दिन की छुट्टी। अगर इस रैली में 25-30 लोग ही इकट्ठा हुए तो धरना उसी दिन ख़त्म कर दिया जाएगा और सभी अपने घर चले जाएंगे। फिर भूल जाओ कि रिज़ल्ट भी आएगा इस साल, फिर रिज़ल्ट के लिए लगाते रहना चक्कर इलेक्शन के बाद नई सरकार के पास। ये ही आखिरी मौका है। 1 अक्टूबर को कम से कम 400-500 लोग चाहिए हमीरपुर, इसलिए सभी अपने हक के लिए आगे आएँ और इस रैली को सफल बनाएं। तो ये बातें इन्होंने कही हैं कि ये इन्होंने डिमांड की है कि 1 तारीख को यानी कि 1 अक्टूबर को आप हमीरपुर आए। लगभग 400-500 की जो संख्या है वो होनी चाहिए। जो भी प्राइवेट जॉब्स कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं उनसे भी इन्होंने ये मांग की है कि वो एक दिन अपना ज़रूर निकाले 817 के लिए यहाँ पे आए, भले ही किसी की कम मार्क्स हैं, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जिन जो कि पॉइंट है और ये सोच रहे हैं कि हमारा जो सिलेक्शन है नहीं हो पाएगा, तो इस वजह से उन्होंने ये मन बना दिया है कि जब रिज़ल्ट आएगा तो ठीक है। तो उनसे भी ये मांग कर रहे हैं कि ऐसा नहीं है, जो कट ऑफ है वो कट कम जाने के चांसेस इसमें है। वो बात भी सही है क्योंकि इतनी बड़ी भर्ती है तो जहाँ पे जितनी ज़्यादा पोस्टें होती हैं तो कट ऑफ ज़्यादा हाई नहीं रहती है, जो कि प्रोडिक्ट भी कर रहे हैं बहुत से यूट्यूबर्स। तो ऐसा नहीं है क्योंकि जब बड़ी भर्ती होती है तो कहीं ना कहीं कट ऑफ कम जाती है। और आप देखेंगे कि इसमें कुछ एक जो वीकेंड, मेरा ये मानना है कि कुछ एक इसमें वीकेंड पोस्ट भी रह सकती हैं जिसमें एलिजिबल कैंडिडेट्स नहीं मिलेंगे मिलेंगे क्योंकि आप देखते हैं कि 8-10 वैकेंसी भी जहां होती हैं वहां पे भी कई बार 1-2 वैकेंसी जो है वो खाली रह जाती हैं। तो इस तरह से इसमें जो कट ऑफ है वो तो ज़्यादा हाई रहने के चांसेस नहीं है। फिलहाल इन्होंने मांग की है कि आप 1 अक्टूबर को हमीरपुर आए। अब देखते हैं कि कितना आप सहयोग करते हैं। अब इसमें मैं तो आपको कुछ भी नहीं कह सकता हूँ, मेरा एक संदेश था जो कि मुझे मिला और मुझे लगा कि ये कन्वे होना चाहिए। शायद आपका डिसीज़न है, आप इसे करते हैं फॉलो तो अच्छी बात है, नहीं करते हैं तो भी अच्छी बात है। तो ये आज की कुछ खास अपडेट थी। I hope ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।